लक्ष्मी हमेशा से क्या है कि सुसिल, सान्थ, दान-धर्बिन लोगों के पास रहती है। उसे दान, कुछ अंडाल और जो खमंडी होते हैं उनके पास कभी ने रहती है। और रहती भी हैं तुहां से निकलके भागने का प्रयास करती है। क्योंकि जहां पे सान्थ दुआतरों नहीं है। जहां पे लोगों में प्रस्पर प्रेम की भावना नहीं है। और जहां पे पुरुकार की भावना नहीं है। वहां लक्ष्मी रही नहीं सकते हैं, इसका एक चौपाइम बोलता हूं कि लक्ष्मी का बास कैसे कहा होता है। चिम सर्ता सागर्म है जाई, यद्दता कामना नाई, तिहीं धन संपत भी नहीं बुलाए, धरम सीरत पाई सुझाए। अर्था कि जिस प्रकार सर्ता ना चायते हैं भी धेरे-धे संब्दर में आके विरिन होती है। उसे प्रकार लक्ष्मी भी सांथ, सुभाव और सुझील और जहां पे प्रेम होता है वहां प्याटो अनायास ही चली जाती है। और जहां पे लड़ाई, छगड़ा, लोगों में मार पिन और प्रेम में कमे होती है, वहां से रुष्टो कर भाग जाती है। इसलिए हमें सांथ पुर्बद प्रेम से लक्ष्मी को अपने पास आवान करके उनकी पूजा, उनका सत्कार करना चाहिए। अपने घर का उत्रवन करके सांथ में बनाना चाहिए। इससे हमारे लक्ष्मी का वास हो। और हमेशा लक्ष्मी नाने का ध्यान करते हैं, ओम लक्ष्मी नाना भ्यामनमें मंत्र का जाब करना चाहिए। और कुछ उच्मी के तौकvoorbeeld शुबह सुबह साम, नहीं तो साम को आप उच्प, नहीं तो रात में आप तिसरे परार में नौदर गजे आपाक्ष्मीकी सिवाराना करके आप एंम संतुख्य। अलक्षमिया क्यां जे कात अन्युआस कर सकती है ओम नक्षमी देविनादा अम नक्षमी देविनादा